बना रहे हैं चॉकलेट प्रीमिक्स से चॉकलेट केक बहुत ही आसान तरीके से। ये वेनिला चॉकलेट रेडीमेड प्रीमिक्स से मैंने बनाया है। वन कप लिया था फ्रेंड्स, ओनली पानी ऐड किया है, ऑयल ऐड किया है और जो भी आपके घर के टीन होते हैं उसमें आप डाल सकते हो, जो कुकर वाले टीन आते हैं। तो उससे मैंने इसे बेक कर लिया है और तीनों लेयर्स में मैंने कट कर लिया है। जो नीचे वाली लेयर है उसे रख के इस तरीके से शुगर और पानी मिक्स करके आपको शुगर सिप कर लेना है। बहुत ही इजी तरीका है फ्रेंड्स अभी बनाने का। और प्रीमिक्स अभी तो स्पंज बनाने के लिए कोई झंझट नहीं है। मैदा डालो, दही डालो या शुगर डालो, ओनली लाना है आपको प्रीमिक्स को और एक चम्मच ऑयल डालना है, पानी डालना है और मिक्स कर लेना है। बस आपको यही करना है और कुछ नहीं। और मैंने यहाँ क्रीम स्प्रेड किया है और ये है डार्क चॉकलेट गनाश और इसमें मैंने थोड़ा सा दूध ऐड करके गरम मेथड पे मेल्ट कर लिया है और इस तरीके से डाल के स्प्रेड कर लेना है। आपका जो केक का टेस्ट है फ्रेंड्स वो बहुत ही यमी और टेस्टी आता है। मेरे एक फ्रेंड का बर्थडे था, उनको ये मुझे गिफ्ट देना था, तो इसलिए आज मैं ये चॉकलेट केक बना रही हूँ। और मैंने ढेर सारे यहाँ choco चिप्स टूटी फूटी डाल ली है और सेकेंड लेयर रख के इस तरीके से शुगर सिरप किया है और बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगता है फ्रेंड चॉकलेट केक खाने में। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आइस केक बनाना बहुत ही इजी और आसान हो गया है, कोई भी बना लेगा इतना आसान, क्योंकि आपको कोई भी मतलब दही या ये वो स्पंज में ऐड करने की ज़रूरत नहीं। ओनली लेके आना है और पानी ऐड करना है और ऑयल ऐड करना है। ऐसे क्वांटिटी ज़्यादा या कम आप कर सकते हो, कोई मेज़रमेंट नहीं है फ्रेंड्स। और सेकेंड लेयर रख के इधर भी मैंने गनाश ऐड कर लिया है और यहाँ डालूंगी मैं टूटी फूटी और choco चिप्स। ये डालने के बाद जो हमारा केक का टेस्ट है ना एकदम बहुत ही अच्छे से आता है। तो आप आपके पास है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। और जो थर्ड लेयर है वो हम रख के इसे भी अच्छे से शुगर सिरप कर लेंगे। फ्रेंड्स मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने शुगर सिरप कर लिया है। अब हम यहाँ क्रम कोटिंग करेंगे केक की और पहले जो क्रम्स है केक स्पंज के उसे अच्छे से कवर कर लेना है, नहीं तो जो आप फाइनल फिनिशिंग करेंगे उसमें क्रम्स आ जाएंगे, जो फिनिशिंग है वो प्रॉपरली नहीं आ पाएगी। तो इसलिए क्रम कोटिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा क्रीम यूज़ करके क्रम कोटिंग कर ली है और यहाँ हम फाइनल फिनिशिंग भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चॉकलेट केक बनाना बहुत ही इजी है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा और कोई भी डाउट हो तो मुझे ज़रूर पूछिएगा। तो इस तरीके से मैंने क्रम कोटिंग कर ली है और थोड़ा सा गनाश बचा था ना वो हम इस पे ऊपर डाल रहे हैं। ये डालने के बाद बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगता है फ्रेंड्स केक। आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप किया तो भी चलेगा। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ क्योंकि टेस्ट हमें बढ़ाना है केक का। तो इस तरीके से मैंने यहाँ साइड से क्रम कोटिंग पहले से हमने की थी, उसके ऊपर ही एक बार अप्लाई किया है और हम अब इसकी फाइनल फिनिशिंग करेंगे। तो इस तरीके से मैंने पूरे केक को क्रम कोटिंग कर ली है।
मैंने जो गनाश बनाया है, ये डार्क कंपाउंड करके मिलता है। इसमें चार पीस होते हैं डार्क कंपाउंड के, जैसे चॉकलेट मिलता है वैसे ही। और उसे लाना है, एक पीस आपको कट करके उसे गैस के ऊपर एक तवा रखना है और तवे के ऊपर एक प्लेट रख के आपको वो डालना है और वो थोड़ा धीमी आंच पे आपको स्लो गैस में रखना है और अपने आप से मेल्ट हो जाएगा। और इसमें आप फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो या आप नॉर्मल क्रीम भी डाल सकते हो या दूध भी डाल सकते हो, तीन ऑप्शंस है। इसमें मैंने दूध ऐड किया है और इसे मेल्ट कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हर किसी को गनाश बनाना इजी नहीं होता है, तो उसकी भी मैं जल्द वीडियो लेके आऊँगी आपके साथ। और ये देखिए इस तरीके से मैंने की फिनिशिंग की है और देख सकते हो थोड़ी थोड़ी क्रीम मैंने यूज़ की है, ज़्यादा नहीं। और जो ब्राउनिश कलर आया था वो इसमें थोड़ा सा मिक्स हो रहा है, देख, देख सकते हो। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, क्योंकि इसके ऊपर हम पूरा चॉकलेट से कवर करने वाले हैं। हर मैं हर बार मैं गनाश से कवर करती हूँ केक को, इस बार हम चॉकलेट से करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने स्क्रैपर लिया है, स्क्रैपर के मदद से इस तरीके से साइड से पूरे केक को फिनिशिंग की है। स्क्रैपर से आप देख सकते हो, आपको फिनिशिंग नहीं आ रही है फ्रेंड्स तो आप ये यूज़ कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से इसकी आप फिनिशिंग कर लोगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा केक फिनिशिंग हो गया है। मैंने यहाँ एक बाउल लिया है, यहाँ बाउल लिया है और इस तरीके से गोल करके आपको रखना है, क्योंकि पूरे केक को हमें चॉकलेट से कवर करना है। तो ये मैंने चॉकलेट डार्क कंपाउंड कद्दूकस कर लिया है और पूरे अभी चॉकलेट से हमें इसे कवर करना है। तो बीच में हमें नाम भी लिखना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरीके से आपको पूरे केक को चॉकलेट से भर भर देना है और बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगता है फ्रेंड्स ये। और ये देखिए हमारा जुगाड़ू तरीका, तो मैंने स्क्रैपर लिया है, स्क्रैपर से इस तरीके से आपको चॉकलेट्स लगाते जाने हैं। हाथ से लगाएंगे तो लगाएंगे तो क्रीम भी और चॉकलेट भी एक ही साथ आप में हाथ में लग जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ लगा देना है। तो पूरे केक को हमें चॉकलेट से कवर करना है और ऊपर से आप हाथों से भी इस तरीके से झाड़ सकते हैं, बट बाहर के साइड में बहुत ज़्यादा गिर जाता है। तो ये देखिए मैंने पूरे केक को इस तरीके से कवर किया है और बीच में हम नाम लिखने वाले हैं। तो ये देखिए इतना प्लेन हमने किया है और ये मैंने अभी लिया है मोदक नोजल और इस तरीके से मैंने यहाँ आउटलाइन कर दी है। और ये हमारा हाफ के जी का केक है फ्रेंड्स। मैंने वन कप भर के प्रीमिक्स लिया था टू फोर्टी एम एल के कप से। तो फ्रेंड्स आप वन के जी के लिए टू कप्स लेना है। और ये देखिए मैंने यहाँ बीच में मोदक्स निकाल रही हूँ क्योंकि बीच में हमें नाम निकालना है। नाम निकालने के लिए जगह तो चाहिए, क्योंकि चॉकलेट के ऊपर हम जब नाम निकालने जाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से दिक्कत आएगी, वो अच्छे से नाम भी स्प्रेड नहीं होगा और क्रीम भी। तो बहुत ही मतलब ध्यान से करना है क्योंकि ये निकलने के चांसेस बहुत होते हैं। फ्रेंड्स जब भी यहाँ हम डिज़ाइन बनाने जाते हैं तो ये देखिए इस तरीके से निकलना स्टार्ट होता है, क्योंकि वहाँ का चॉकलेट थोड़ा सा हटा दीजिएगा और आपका जो क्रीम है वो अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। तो मैंने यहाँ बहुत ही सिंपल डिज़ाइनिंग रखी है। कुछ डिज़ाइन बनाऊँ सोच रही थी क्योंकि चॉकलेट के साथ ही क्रीम निकल के आ रही थी तो मैंने यहाँ बोला कि सिंपल डिज़ाइन रख देते हैं। तो मैंने यहाँ चेरीज़ लगा दी इस तरीके से। चॉकलेट केक में चेरीज़ तो बनते ही बनते हैं और चेरीज़ लगाने के बाद हमारा केक का फाइनल लुक देख सकते हो आप। बहुत ही एमी और टेस्टी चॉकलेट केक मतलब बहुत ही सबका फेवरेट होता है। और मैंने यहाँ बालकनी में लेके आई हुई देख सकते हो और ये हैप्पी बर्थडे का केक है मेरा फ्रेंड का। मैंने यहाँ लगा दिया हैप्पी बर्थडे टैप। और आज की हमारी चॉकलेट केक की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो यूज़फुल लगी तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स, आज हमारा ये चॉकलेट केक हाफ़ के जी का बन के रेडी है। आपको कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना। आप कोई भी डाउट हो और आपको तो मुझे ज़रूर पूछना। वीडियो यूज़फुल लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब।